नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। हमने moong dal chilla mix का एक पैकेट ले लिया है, जिससे हम मूंग दाल के चीले बनाकर तैयार करेंगे। हमने कुछ सब्जियां ली है, जैसे टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, धनिया, पत्ता गोभी, मटर, अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट। अब हम एक बड़ा बर्तन लेकर उसमें इस मिश्रण को डाल लेंगे और सभी सब्जियों को इसमें डालकर मिक्स कर लेंगे, जैसे पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, मटर, टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट सभी को डालकर हमने इसको मिक्स कर लिया है। ऊपर से हरा धनिया और प्याज डालकर इसको मिला लेंगे। अगर पेस्ट गाढ़ा है तो उसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी करके मिलाएंगे। चीले जैसा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर पिसा हुआ, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच chat masala डालकर सभी को मिक्स कर लेंगे। ऊपर से हम इसमें थोड़ा चिली फ्लेक्स भी डालेंगे। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स को मिक्स कर दें। इन सबको डालकर हम इस मिश्रण को अच्छे से मिला लेंगे। अच्छी तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया है। ये थोड़ा गाढ़ा है, इसमें हम थोड़ा सा पानी मिलाएंगे। चीले जैसा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। आप इसमें कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। गैस जलाकर उस पर एक तवा रखकर उस पर थोड़ा oil डालकर इस मिश्रण को स्पून की हेल्प से फैला दें। अच्छी तरह से फैलाकर इसको बराबर कर लें। ये थोड़ा मोटा ही बनकर तैयार होगा क्योंकि इसमें सब्जियां पड़ी हुई है। ऊपर से थोड़ा सा oil या घी डाल ले। oil को आप अवॉइड भी कर सकते हैं। इस तरह से दो मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। अब हम इसको पलट देंगे। एक तरफ से बनकर तैयार हो गया है, दूसरी तरफ से भी हम इसी तरह से इसको सेक लेंगे। सभी चीले हम इसी तरह से बनाकर तैयार करेंगे। ये बनकर तैयार हो गया है। इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और तवे पर हम दूसरा फैला देंगे। इस तरह से डालकर हम स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से फैलाएंगे।
और दो मिनट बाद हम इसको पलट देंगे। ऊपर से दिखाई दे रहा है कि सिक गया है, अब हम इसको पलट देंगे। जब ये तवे को छोड़ दे तभी ये सिक कर तैयार हो जाएगा। अब हम इसको पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी हम अच्छी तरह से सेक लेंगे। सभी को हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। अब ये सिक कर तैयार हो गया है, इसको हम निकाल लेंगे। हम एक सर्विसिंग प्लेट लेंगे, उसमें इसको रख लेंगे। एक हम सिंपल रख रहे हैं, दूसरे पर हम चटनी, सॉस या चीज़ लगाकर उस पर हरा धनिया और प्याज डाल देंगे। उस पर हम पनीर भी डाल सकते हैं। इस तरह से हमने सॉस लगाकर उस पर हरा धनिया और प्याज डाल लिए हैं। इसको आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। इस तरह से हमने दो तरह से इसको तैयार किया है। अब हम इसको मोड़ लेंगे। आप इसके अंदर पनीर भी रख सकते हैं। इस तरह से मोड़कर आप इसको खा सकते हैं। सॉस के साथ हम इसको सर्व करेंगे, चटनी के साथ भी हम इसको सर्व कर सकते हैं। चीले बनकर तैयार हो गए हैं, अब हम इनको सर्व कर देंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब हम दूसरी डिश बनाएंगे जो gajar Ka halwa है। इसके लिए हमने एक किलो गाजर लेकर उनको कद्दूकस कर लिया है। गैस जलाकर उस पर कढ़ाई रखकर उसमें एक लीटर दूध डाल लिया। दूध डालकर उसको गर्म करके हम उसमें गाजर डाल लेंगे। सभी गाजरों हम इसमें डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसको ढक देंगे, जिससे ये थोड़ा मुलायम हो जाए। गाजर गल जाएंगे ढकने से। हमने कढ़ाई पर एक ढक्कन लगा दिया है। अब हम ढक्कन को हटाएंगे और इसको चलाएंगे। दूध को हम अच्छी तरह से जला लेंगे। जब दूध जल जाएगा तब हम इसमें चीनी डालेंगे। इसको हम बराबर चलाते रहें जिससे कढ़ाई में ना लगे। अब हम इसमें 500 ग्राम चीनी डाल देंगे। चीनी डालने से ये पानी छोड़ देगा। इस पानी को हम अच्छे से सुखा लेंगे। जब पानी सूख जाएगा हम इसमें मावा और ड्राई फ्रूट डालेंगे। इस तरह से चलाते हुए हमने चीनी को इसमें मिक्स कर लिया है और दूध और चीनी का पानी जलकर ख़त्म हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और 500 ग्राम मावा डाल देंगे। आप मावा ज़्यादा भी इसमें डाल सकते हैं, जितना मावा डालोगे उतना ही ये टेस्टी लगेगा। अब हम इनमें मावे को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमने इसमें मावे को मिक्स कर लिया है। अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसमें एक कप मिक्स ड्राई फ्रूट डाल देंगे, जो हमने बारीक बारीक काट कर रख लिए थे। इनको भी हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप इसमें घी भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने दूध और मावा दोनों चीज़ डाली है, इसीलिए हमने घी को अवॉइड कर दिया। अब हम इसको अच्छी तरह से सुखा लेंगे। इसका दूध जब अच्छी तरह से सूख जाएगा तो हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। अब हलवा बनकर तैयार हो गया है। हमने कढ़ाई को गैस से नीचे उतार लिया है। अब हम एक सर्विसिंग ट्रे लेंगे, उसमें हलवे को निकाल लेंगे और ऊपर से उसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे। हलवा बनकर तैयार हो गया है। हमने इसे ड्राई फ्रूट से सजा दिया है। अब हम इसको सर्व करेंगे।